हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी ठीक होंगे। मैं ममता सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके चैनल Neilina Academy में। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि हाजीअली दरगाह क्यों नहीं डूबती है, जो कि जो समुद्रों के बीच में है, तो ऐसा क्या है जो ये नहीं डूबती। तो क्या आप जानते हैं भारत के उस पवित्र स्थल के बारे में जहां हिंदू मुस्लिम जाकर एक जगह प्रार्थना करते हैं, जहां समुद्र की लहरें भी नका आकर नतमस्तक हो जाती हैं। हम बात कर रहे हैं मुंबई में स्थित हाजीअलीदरगाह की, जहां समुद्र की लहरें चाहे कितनी भी उफान पर हों, लेकिन यह दरगाह कभी नहीं डूबती। आइए जानते हैं इस दरगाह के न डूबने के पीछे का राज। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि हाजीअलीदरगाह वर्ली की खाड़ी में स्थित है, जहां मुख्य सड़कें से लगभग 400 किलोमीटर की दूरी पर यह दरगाह एक छोटे से टापू पर बनाई गई है। यहाँ जाने के लिए मुख्य सड़क से एक सेतु बना हुआ है। इस सेतु की ऊंचाई काफ़ी कम है। इसके दोनों ओर समुद्र है। दरगाह तक सिर्फ निम्न ज्वार के समय के समय ही जाया जा सकता है। अन्य समय में यह सेतु पानी के नीचे डूबा रहता है। सेतु के दोनों ओर समुद्र के कारण यह रास्ता काफ़ी मनोरम हो जाता है। यह दरगाह आने वाले तो दोस्त, आगे हम बताएंगे हज़रत अली मोहम्मद के बारे में। आखिर उनमें क्या खूबियाँ थी जिसकी वजह से वे आज इतने प्रसिद्ध व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं। तो फ्रेंड, ऐसा सभी मानते हैं कि जो हाजी अली उज़्बेकिस्तान के एक समृद्ध परिवार से ताल्लुक़ रखते थे। एक बार हाजी अली उज़्बेकिस्तान में नमाज़ पढ़ रहे थे, तभी एक महिला वहाँ से रोती हुई गुजरी। हाजी अली के पूछने पर महिला ने बताया कि वह तेल लेने निकली थी, लेकिन तेल से भरा बर्तन गिर गया और तेल ज़मीन पर फैल गया। महिला ने बताया कि अब उसका पति इसे इस बात के लिए खूब मारेगा। यह बात सुनने के बाद हाजी अली मोहम्मद महिला को उस जगह पर ले गए जहां तेल गिरा था। वहां जाकर उन्होंने अपना अंगूठा ज़मीन में गाड़ दिया, जिसके बाद ज़मीन से तेल का फव्वारा निकलने लगा। यह चमत्कार देखते ही महिला हैरान हो गई। उसने तुरंत अपना बर्तन तेल से भर लिया, अपने घर चली गई। कहा जाता है कि महिला तो खुश होकर वहां से चली गई, लेकिन हाजी अली को कोई बात परेशान किए जा रही थी। उन्होंने रातों में बुरे सपने आने लगे। अंदर ही अंदर उन्हें लग रहा था कि उनसे बहुत बड़ा पाप हो गया है। उन्हें लगा कि उन्होंने ज़मीन के तेल निकाल कर धरती को जख्मी कर दिया है। बस तभी से यह मायूस रहने लगे और बीमार पड़ गए। कुछ दिन बाद वह अपना ध्यान भटकाने के लिए अली का भाई उज़्बेकिस्तान वापस गया, लेकिन हाजी अली ने वहीं रहकर धर्म प्रचार।
कुछ समय बाद वो अपना ध्यान भटकाने के लिए अपने भाई के साथ मुंबई व्यापार करने आ गए।
मुंबई में उस जगह पहुंचे जहां आज अली
दरगाह है। कुछ समय वहीं रहने के बाद हाजी अली का भाई उज़्बेकिस्तान वापस चला गया, लेकिन हाजी अली ने वहीं रहकर धर्म प्रचार शुरू कर दिया। उम्र के एक पड़ाव बाद मक्का की यात्रा जाने पर सोची। उन्होंने मक्का जाने के से पहले अपने जीवन की सारी कमाई गरीबों को दान कर दी। मक्का का यात्रा के दौरान ही हाजी अली की मौत हो गई। कहा जाता है कि हाजी अली की आखिरी ख्वाहिश थी कि उन्हें दफनाया ना जाए। उन्होंने अपने परिवार से कहा कि उनके पार्थिव शरीर को एक ताबूत में रखकर पानी में बहा दिया जाए। परिवार ने उनकी आखिरी इच्छा पूरी कर दी, लेकिन चमत्कार हुआ कि ताबूत तैरता हुआ बम्बई आ गया। हैरान कर देने वाली बात यह है कि इतने दिनों तक पानी में रहने के बाद भी ताबूत के अंदर एक बूंद पानी नहीं है। इस चमत्कार घटना के बाद हाजी अली याद में मुंबई हाजी अली की दरगाह का निर्माण किया गया। कहते हैं कि समंदर के बीच होने के बाद भी दरगाह में लहरें जाने से कतराती हैं। तो दोस्तों, बाद में इसे क्या है, सूफी संत या दरवेश की कब्र पर बनाया गया, बनाया जाता है। स्थानीय मुस्लिम तीर्थ स्थान, तीर्थ यात्रा के उद्देश्य से किसी दरगाह की यात्रा करते हैं और इस यात्रा से ज़्यादातर कहा जाता है कि किसी दरगाह के साथ अक्सर सूफी बैठक और विश्राम गृह बनाए जाते हैं। इन्हें खानकाह कहे जाते हैं। इसके अतिरिक्त आमतौर पर एक मस्जिद, बैठक, इस्लामी धार्मिक विद्यालय, शिक्षकों कर्मचारियों के लिए घर, अस्पताल आदि की भवनें दरगाह पर परिसर पर हिस्सा लेते हैं। तो दोस्तों, जो दरगाह की मस्जिद के बाहरी दीवारें वे श्वेत रंग से रंगी हुई हैं। निकट के दरगाह में अट्ठावन फीट ऊँची मीनार है जो इस परिसर की एक पहचान है। मस्जिद के अंदर पीर हाजी अली की मज़ार है जिसे लाल रंग और हरी चादर से सज्जित किया गया है। मज़ार के चारों तरफ़ चांदी के डंडों से बनाया गया है। मुख्य कक्ष इसका संगमरमर से बने कई खंभों खंभों में है जिनके ऊपर रंगीन कांच की से कलाकारी की गई है और अल्लाह के निन्यानवे नाम भी उकरे गए हैं।
समुद्री नमकीन हवाओं के कारण इस इमारत को काफ़ी नुकसान हुआ है। सन 1930 में आखिर, आखिरी बार दरगाह का सुधार किया गया था। दोस्त, यहाँ पे सभी लोग आते हैं और अपनी मन्नतों को मांगते हैं, जिससे उनकी मन्नतें भी पूरी हो जाती हैं। तो दोस्त, जिसे भी यहाँ पे आना है या जो भी चाहता है तो वो यहाँ पे जा सकता है। दोस्त, यहाँ की कुछ रोचक कड़ियाँ हैं। यहाँ हिंदी पिक्चर फ़िल्म फिजा पीर हाजी अली के ऊपर ही कव्वाली फ़िल्में फिल्माई गई गई थी। और दूसरा जो है वो प्रसिद्ध हिंदी पिक्चर कुल्ली का अंतिम दृश्य हाजी अली दरगाह में ही फिल्माया गया था। क्या आप जानते हैं? तो अगर नहीं जानते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने की, देखने को ही मिलेगी। तो दोस्त, आगे हम आपको बता रहे हैं जो हाजी अली मोहम्मद का दरगाह है, वो जो है वो हाजी ट्रस्ट के अनुसार हाजी अली उज़्बेकिस्तान के बुखार प्रांत की सारी दुनिया का भ्रमण करते हुए भारत पहुँचे थे। और यहाँ पे काफ़ी तूफ़ानें, काफ़ी आप सभी जानते हैं कि मुंबई जो एक ऐसा इलाका है जहाँ पे हमेशा तूफ़ान या चक्रवात सभी चीज़ें आते रहते हैं, लेकिन इस दरगाह पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, ये जैसे है वैसे ही रहता है। तो दोस्त, आगे हम बताते हैं कि महिलाओं को यहाँ पे जाना निषेध माना गया है। यहाँ पे निषेध माना गया है। यहाँ पे जो मुंबई हाई कोर्ट ने मशहूर हाजी अली दरगाह ने महिलाओं को जाने की इजाज़त दे दी है, मगर बावजूद इसके मुस्लिम महिलाएँ अब भी दरगाह में मज़ार वाले हिस्से तक नहीं जाना चाहती हैं। इसके पीछे को का को दबाव नहीं बल्कि धार्मिक कारण माना जाता है। गौरतलब है कि साल 2011 तक सभी महिलाओं को दरगाह के अंदर जाने की अनुमति थी, लेकिन साल 2012 में इस रोचक रोक लगा दिया गया। इसके बाद इस मामले को लेकर कोर्ट में केस किया गया। सुनवाई के बाद भी मुंबई हाईकोर्ट ने हाजी अली दरगाह में महिलाओं को की इजाज़त 26 अगस्त को दे दी थी, मगर कोई भी महिलाएँ दरगाह के मज़ार के हिस्से तक नहीं जाना चाहती हैं। इनका मुस्लिम।